चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ x माइनस का टू एंड x प्लस का three are the factor of the equation, यानी इस इक्वेशन के ये फैक्टर्स हैं, then what are the value of k1 and k2। k1 और k2 की वैल्यू बतानी है। तो एग्जामिनर जो इक्वेशन दे रखी है वो इक्वेशन मुझे दे रखी है x का स्क्वायर प्लस में k1x और ये प्लस में आपका k2 इक्वल टू में जीरो, ये मुझे इसकी वैल्यू दे रखी है। अब मुझे बताना है कि k1 और k2 की वैल्यू क्या है जो कि मुझे ऑप्शन में दे रखी है। तो हम क्या करेंगे, हमें मालूम है कि ये इसके फैक्टर है, तो अगर मैं यहाँ से x की वैल्यू निकालूँ तो x की वैल्यू मेरे पास टू आ जाएगी और यहाँ से x की वैल्यू निकालूंगा तो माइनस का थ्री आएगी। यानी कि जब मैं इसमें x की टू वैल्यू रखूँगा तो ये मेरे पास में टू रखते ही आपका दो दूनी चार हो जाएगा और प्लस का आपका टू के वन हो जाएगा आपका और प्लस का के टू हो जाएगा इक्वल टू में जीरो के बराबर हो जाएगा आपका, ठीक है। जब मैं यहाँ पर वैल्यू रखूँगा थ्री यानी माइनस थ्री रखूँगा तो ये मेरे पास में नाइन आ जाएगा और ये माइनस का थ्री के वन हो जाएगा और प्लस का आपका के टू हो जाएगा। अब मुझे बतानी के वन और के टू की वैल्यू, तो वो कैसे पता लगी, मैं ऑप्शन में से वैल्यू उठा के रखूँगा, मैं ऑप्शन में से वैल्यू उठा के रखूँगा, जो वैल्यू इस इक्वेशन को जीरो कर देगी वही इसकी क्या के वन की और के टू की वैल्यू की। यहाँ पर रखेंगे, यहाँ पर रखेंगे सिक्स, के वन, के वन को सिक्स, तो छः दूनी बारह, बारह और चार कितना होगा सोलह, और ये माइनस वन नहीं बनेगा, इसका मतलब ये तो इसका आंसर हो नहीं सकता। के की वैल्यू वन, अगर के की वैल्यू यहाँ मैं वन रखूँ तो ये फोर प्लस का आपका टू हो जाएगा, प्लस का यहाँ पर क्या माइनस सिक्स, तो यहाँ के टू की वैल्यू रखूंगा आपका प्लस में माइनस का सिक्स, तो ये छः माइनस का छः इक्वल टू जीरो आ रहा है। इसका मतलब ये इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है, यानी कि ऑप्शन बी। अगर ये सेकंड वाली इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा तो के वन की वैल्यू यानी कि ये नाइन होगा, के वन की वैल्यू कितनी है आपकी वन है तो वन रख दीजिए, प्लस में के टू की वैल्यू क्या माइनस का सिक्स है, इक्वल टू में जीरो के बराबर है, तो नाइन माइनस का थ्री माइनस का सिक्स, तो नाइन माइनस का नाइन इक्वल टू में जीरो के बराबर है, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।